Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। Gents half sweater, full sweater, jacket, cardigan, kurti, blouse, girls sweater, बच्चों के all project, cap, blanket, frock आदि में बनके बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है। फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने सिक्स के मल्टीपल में फंदे डालने हैं, प्लस हमने टू फंदे एक्स्ट्रा डालने हैं। दस नंबर की सिलाई में हमने इस पैटर्न को बना लेना है। फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। न्यू वीडियोज़ के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना न भूलें। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो, फर्स्ट रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे और फ्रंट साइड से हमने फर्स्ट रो को सीधा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। इस तरीके से देखिए, ये देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा ऐसे बुन के उतार लेंगे और देखिए छह फंदे उल्टे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः फंदे उल्टे। धागा पीछे करेंगे, छः फंदे सीधे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः फंदे सीधे। धागा अपनी साइड, छः फंदे उल्टे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः फंदे उल्टे, धागा पीछे, छः फंदे सीधे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः, छः फंदे सीधे। धागा अपनी साइड, लास्ट का फंदा उल्टा। ये देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की थर्ड रो। अब थर्ड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और फ्रंट साइड से हमने थर्ड रो को फर्स्ट रो की तरह सीधा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है।
ये देखिए फ्रंट साइड से हमारे पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से फोर्थ रो। फोर्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, छः फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः फंदे उल्टे। ये देखिए ये छः फंदे हमने उल्टे बुन दिए, धागा पीछे करेंगे, छः फंदे सीधे आएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः फंदे सीधे। ये छः फंदे सीधे बुने, धागा अपनी साइड, छः फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः फंदे उल्टे, धागा पीछे, छः फंदे सीधे, लास्ट का फंदा उल्टा। तो देखिए ये बैक साइड से हमारी फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से फिफ्थ रो। अब फिफ्थ रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, ये पहला फंदा उतार लेना है और फ्रंट साइड से हमने फिफ्थ रो को सीधा बुनते हुए कंप्लीट करना है फर्स्ट रो की तरह। देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से सिक्स रो, पहला फंदा उतारेंगे, रॉन्ग साइड से हमने सिक्स रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए रॉन्ग साइड से हमारी सिक्स रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से सेवन्थ रो। अब सेवन्थ रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे। अब देखिए नेक्स्ट हमने छः फंदों में पैटर्न डालना है। इन छः फंदों में हम पैटर्न डालेंगे तो छः फंदों में से देखिए दो फंदे ऐसे बिना बुने उतार लेंगे। दो फंदे बिना बुने उतारे। अब दो फंदों में देखिए जो सेंटर के दो फंदे हैं इनमें हमारा पैटर्न आएगा। तो देखिए एक फंदे से देखिए पहले तीन फंदे बनाएंगे, एक, दूसरा फंदा धागा अपनी साइड करेंगे और तीसरा फंदा फिर इस फंदे को बुन के, ये देखिए एक फंदे से हमने ये तीन फंदे बना दिए।
इन तीन फंदों को हमें थोड़ा मीडियम लूज बनाना है इस तरीके से। देखिए एक फंदे से तीन फंदे बनाए। अब देखिए नेक्स्ट वाला फंदा है जो, इससे भी तीन फंदे बनाने हैं। तो देखिए सीधी साइड से सिलाई डालेंगे, एक फंदा, धागा अपनी साइड करेंगे दो, फिर इस फंदे को बुनेंगे ऐसे सीधी साइड से सिलाई डाल के तो तीन। ये देखिए इस सेंटर के दो फंदों में पैटर्न आ गए। दो फंदे हमने बिना बुने उतारे, दो फंदों में पैटर्न डाला, फिर दो फंदे बिना बुने उतार लेंगे। तो देखिए ये छह फंदों में हमारा पैटर्न आ गया। फिर छह फंदों को सीधा बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः फंदे सीधे आ जाएंगे। फिर नेक्स्ट हमने छः फंदों में पैटर्न डालना है। अब देखिए जो ये छः फंदे हैं इनके नीचे देखिए ये उल्टे फंदे हैं, इन्हीं छः फंदों में हमें पैटर्न डालना है, ये ध्यान रखना है। ये देखिए जिन फंदों के नीचे ये उल्टे फंदे दिखाई दे रहे हैं उन छः फंदों में हमें पैटर्न डालना है। तो देखिए दो फंदे हम बिना बुने उतारेंगे छः फंदों में से, दो फंदों में हमें पैटर्न डालना है। तो देखिए एक फंदे से पहले तीन फंदे बनाएंगे, थोड़ा मीडियम लूज फंदे बनाने हैं, एक हो गया, दूसरा ये धागा अपनी साइड करके और फिर तीसरा फंदा ऐसे बुन के, तो एक फंदे से हमें तीन फंदे बना लेने हैं। ये देखिए फिर नेक्स्ट देखिए एक फंदे से तीन फंदे बनाएंगे। ये देखिए इन दो फंदों से हमें एक एक करके तीन फंदे बना लेने, एक हो गया, दूसरा फंदा धागा अपनी साइड करके और तीसरा फंदा ऐसे बुन के। ये देखिए ये दो फंदों में हमारा पैटर्न आ गया। फिर दो फंदे हम बिना बुने उतारेंगे। अब देखिए नेक्स्ट देखिए छह फंदे सीधे दिखाई दे रहे हैं जो, इनको हम सीधा ही बुनेंगे, छह फंदे सीधे। ये देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी सेवन्थ रो कंप्लीट हो गई। ये देखिए अब रॉन्ग साइड से देखिए एट्थ रो। अब एट्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और रॉन्ग साइड से हमने एट्थ रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से। ये देखिए जो फंदे हमने फ्रंट साइड की तरफ से बिना बुने उतारे थे इनको भी हम उल्टा बुन के उतारेंगे। जो हमने सेंटर के फंदों से तीन तीन फंदे बनाए थे इनको भी हम एक एक करके उल्टा बुन के उतारेंगे इस तरीके से। देखिए।
ये देखिए रॉन्ग साइड से हमारी एट्थ रो कंप्लीट हो गई। एट्थ रो को हमने उल्टा बुनते हुए कंप्लीट किया। अब देखिए फ्रंट साइड से नाइन्थ रो। अब नाइन्थ रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, पहला फंदा उतार लेना है। अब देखिए आगे के दो फंदे छोड़ के नेक्स्ट छः फंदों में पैटर्न आएगा। तो देखिए आगे के दो फंदे छोड़ के देखिए जो एक फंदे से हमने तीन फंदे बनाए इनको आगे लाएंगे और आगे के दो फंदे पीछे ले जाएंगे। तो देखिए ऐसे फ्रंट साइड की तरफ से इन तीन फंदों को उठाएंगे जो एक फंदे से तीन बने हैं राइट निडल में। आगे के दो फंदे ऐसे स्लिप करेंगे और बैक साइड की तरफ से इन दो फंदों को लेफ्ट निडल में उठा लेंगे। फिर इन तीन फंदों को ऐसे आगे लाएंगे और लेफ्ट निडल में शिफ्ट करेंगे इस तरीके से। देखिए अब ये तीन का एक कर लेना है इस तरीके से। ये देखिए बैक साइड की तरफ से ऐसे सिलाई डालेंगे और तीन का एक करेंगे। ये तीन का एक कर लेना है। ये देखिए फिर नेक्स्ट देखिए दो फंदे सीधे बुन लेंगे ऐसे। फिर नेक्स्ट देखिए ये आगे के तीन फंदे जो एक फंदे से तीन फंदे बने पीछे जाएंगे, पीछे के दो फंदे आगे आएंगे। तो बैक साइड की तरफ से देखिए पीछे के दो फंदे राइट नीडल में उठाएंगे, बैक साइड की तरफ से आगे के तीन फंदे ऐसे स्लिप कर लेंगे और इनको ऐसे आगे की साइड से लेफ्ट नीडल में उठा लेंगे। अब देखिए जो दो फंदे हैं इनको भी लेफ्ट नीडल में ऐसे शिफ्ट करेंगे और एक एक करके सीधा बुन लेंगे, एक और दो। अब देखिए जो एक फंदे से तीन फंदे बने हैं इनको हम एक साथ बुनेंगे, तीन का एक कर लेंगे। ऐसे बैक साइड की तरफ से सिलाई डालेंगे और ये तीन का एक हो गया। ये देखिए इस तरीके से ही हमारा पैटर्न आने लग जाएगा। ये देखिए अब नेक्स्ट हम छः फंदे सीधे बुनेंगे, दो तीन चार पाँच छः, छः फंदे सीधे। ये देखिए ये छः फंदे सीधे आ गए। अब छः फंदे सीधे के बाद देखिए नेक्स्ट छः फंदों में पैटर्न आएगा। तो देखिए आगे के दो फंदे पीछे जाएंगे और जो एक फंदे से तीन फंदे बने हैं ये आगे आएंगे। तो देखिए इन तीन फंदों को आगे की साइड से ऐसे राइट नीडल में उठाएंगे, आगे के दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक साइड की तरफ से इन दो फंदों को लेफ्ट नीडल में उठाएंगे। अब इन तीन फंदों को भी हमने ऐसे लेफ्ट नीडल में शिफ्ट कर लेना है और देखिए तीन का एक कर लेंगे। ये तीन का एक कर लेना है तो ऐसे बैक साइड की तरफ़ से सिलाई डालेंगे, तीन का एक कर लेंगे। फिर दो फंदे सीधे, एक, दो। फिर देखिए एक फंदे से जो तीन फंदे बने हैं, ये पीछे जाएँगे, पीछे के दो फंदे आगे। तो देखिए ऐसे बैक साइड की तरफ़ से पीछे के दो फंदे राइट नीडल में उठाएँगे, आगे के तीन फंदे स्लिप करेंगे और इनको आगे की साइड से ऐसे लेफ़्ट नीडल में उठाएँगे। और देखिए ये जो राइट नीडल वाले फंदे हैं, इनको भी हम लेफ़्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे। फिर देखिए इन दो फंदों को एक एक करके सीधा बुन लेंगे। ये देखिए, फिर तीन का एक करेंगे। जो ये तीन फंदे हैं, इनको हमें एक साथ बुनना है, तीन का एक करना है। ऐसे बैक साइड की तरफ़ से सिलाई डालेंगे, तीन का एक कर लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से हमारा पैटर्न आने लग गया। अब नेक्स्ट हमें छः फंदे सीधे बुन लेने। ये देखिए, ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की नाइन्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए, रॉन्ग साइड से टेंथ रो। अब टेंथ रो में देखिए, पहला फंदा उतारेंगे। रॉन्ग साइड से हमने टेंथ रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। देखिए, रॉन्ग साइड से हमारी टेंथ रो कंप्लीट हो गई। टेंथ रो को हमने उल्टा बुनते हुए कंप्लीट किया। अब देखिए, फ्रंट साइड से इलेवेंथ रो। अब इलेवेंथ रो में हमारा पैटर्न रिपीट एंड शिफ्ट होगा। तो देखिए, जो हमारा इस सीधे फंदों का पैटर्न है, ये पैटर्न वाले फंदों के ऊपर शिफ्ट हो जाएगा और जो हमारे ये पैटर्न है, ये सीधे फंदों के ऊपर शिफ्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारा पैटर्न रिपीट एंड शिफ्ट हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे रिपीट एंड शिफ्ट की एक रो, पहला फंदा उतार लेंगे और फ्रंट साइड से हमने इलेवेंथ रो को सीधा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए फ्रंट साइड से हमारी इलेवेंथ रो कंप्लीट हो गई। इलेवेंथ रो को हमने सीधा बुनते हुए कंप्लीट किया। अब देखिए बैक साइड से ट्वेल्थ रो। अब ट्वेल्थ रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, धागा पीछे कर लेना है। अब देखिए जो फ्रंट साइड की तरफ़ से देखिए जो सीधे फंदे आए हैं, यहाँ पे हमारा इसके ऊपर पैटर्न शिफ्ट हो जाएगा। तो देखिए बैक साइड से हमने इन छह फंदों को सीधा बुनना है।
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। छः फंदे सीधे। ये देखिए छः फंदे सीधे आ गए बैक साइड की तरफ़ से, धागा अपनी साइड। अब देखिए फ्रंट साइड से देखिए जिन छः फंदों में हमारा पैटर्न दिखाई दे रहा है, ये बैक साइड से छः फंदे उल्टे आ जाएँगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। छः फंदे उल्टे। धागा पीछे कर लेंगे। अब देखिए फ्रंट साइड की तरफ़ से देखिए जो छः फंदे सीधे दिखाई दे रहे हैं, इसके ऊपर हमारा पैटर्न शिफ्ट हो जाएगा। तो देखिए बैक साइड की तरफ़ से छः फंदे सीधे आएँगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। छः फंदे सीधे। धागा अपनी साइड, छः फंदे उल्टे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। लास्ट का फंदा उल्टा। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की ट्वेल्थ रो कंप्लीट हो गई। ट्वेल्थ रो में भी हमारा पैटर्न रिपीट एंड शिफ्ट हो रहा था। अब देखिए जो फ्रंट साइड से थर्टीन रो आएगी, थर्टीन रो में भी हमारा पैटर्न रिपीट एंड शिफ्ट होगा। इस तरह हम अपने पैटर्न को रिपीट एंड शिफ्ट करते जाएँगे। ये पैटर्न हमारा, ये वाला पैटर्न हमारा इन सीधे फंदों के ऊपर शिफ्ट हो जाएगा और ये सीधे फंदे हमारे पैटर्न वाले फंदों के ऊपर शिफ्ट हो जाएँगे। तो सेम प्रोसेस को हम रिपीट करते हुए अपने पैटर्न को कंप्लीट कर लेंगे और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.